Hello friends, welcome to my channel AllaboutJobs में। फ्रेंड्स, Tata Steel की तरफ से एक बहुत ही अच्छा रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन निकल के आया है, जिसमें डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है। इसमें ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। मैं इस वीडियो में डिटेल्स नोटिफिकेशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ कि कौन सी पोस्ट निकल के आया है, उसके बाद eligibility क्या रखा गया है, selection procedure and application procedure क्या होने वाली है। तो हर एक चीज़ एक एक करके डिटेल्स में डिस्कस करूंगा और लास्ट में वेबसाइट में जाके दिखाऊंगा इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन अच्छे समझ में आ जाए। तो नेक्स्ट चलते Official Notification की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है इसका Official Notification जो आप लोग देख पा रहे हो कि Tata Steel की तरफ से आया है। तो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा LIKE करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो स्टार्ट करते डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल ये कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब है, कोई परमानेंट जॉब नहीं है। इसमें आपको टू इयर्स के लिए हायर किया जाएगा। बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग में से तीन साल का डिप्लोमा करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा अगर आप लोग R D Tata technical education centre Jamshedpur और J N Tata technical education centre Gopalpur, इन दोनों में से कोई भी एक इंस्टीट्यूट से मैकेनिकल इंजीनियरिंग में से तीन साल का डिप्लोमा करके रखे हो तो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट फ्रेंड्स, अगर आप लोग एक साल के अप्रेंटिसशिप करके रखे हो तो उस केस में मिनिमम दो साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर आप लोग अप्रेंटिसशिप नहीं किए हो तो उस केस में मिनिमम तीन साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग जनरल कैंडिडेट हो तो उस केस में आपके डिप्लोमा में मिनिमम 55% मार्क्स होनी चाहिए। और अगर आप लोग S C S T candidate हो तो उस केस में आपके डिप्लोमा में मिनिमम 50% मार्क्स होनी चाहिए। बात कर लेते हैं एज लिमिट के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहीं पे जनरल कैंडिडेट के लिए डेट ऑफ बर्थ फर्स्ट जनवरी 1990 से लेके फर्स्ट जनवरी 2004 के बीच में होनी चाहिए। और S C S T candidate के लिए फर्स्ट जनवरी 1987 से लेके फर्स्ट जनवरी 2004 के बीच में होनी चाहिए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं कॉन्ट्रैक्ट पीरियड की। तो फ्रेंड्स, यहीं पे आपको दो साल के लिए हायर किया जाएगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सैलरी के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहीं पे आपको सैलरी 11,000 पर मंथ मिल जाएगी और उसके साथ आपको अलाउंसेस वगैरह भी प्रोवाइड किया जाएगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स, सिलेक्शन प्रोसीड्योर में फर्स्ट होगा आपका ऑनलाइन रिटन टेस्ट। अगर आप लोग उसमें क्वालिफाई करोगे तो उसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और इंटरव्यू के साथ साथ आपका मेडिकल टेस्ट भी होगा। अगर आप लोग इंटरव्यू और मेडिकल टेस्ट में क्वालिफाई कर जाते हो तो उसके बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। उसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप लोग किसी भी टाटा ग्रुप के कंपनी पे काम कर रहे हो तो उस केस में आपको इंटरव्यू के टाइम एनओसी सर्टिफिकेट सबमिट करना होगा। बात कर लेते हैं एप्लीकेशन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स, एप्लीकेशन प्रोसीड्योर यहीं पे ऑनलाइन रखा गया है। इसका जो Official Website का लिंक यहीं पे मेंशन किया हुआ है, उसी वेबसाइट में जाके आपको Online Application Form फिल करके सबमिट करना होगा।
जो मैं इस वीडियो के लास्ट में दिखाने वाला हूँ इसमें कैसे अप्लाई करना है। उसके अलावा फ्रेंड्स इसमें अप्लाई कैसे करना है उसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसीड्योर भी यहीं पे मेंशन किया हुआ है, तो आप लोग आपके हिसाब से उसका डिटेल्स चेक कर लेना। बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो friends online application form already start हो चुकी है थर्टीन जनवरी 2022 से और Online Application Form सबमिशन के लिए लास्ट डेट रखा गया है ट्वेंटी थर्ड जनवरी 2022। अगर आप लोग ऑनलाइन रिटन टेस्ट के लिए शॉर्टलिस्ट होते हो तो उस केस में आपको ईमेल आईडी के थ्रू पे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन। नेक्स्ट मैं आप लोगों को दिखाया था इसमें ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। तो फ्रेंड्स अप्लाई करने के लिए आपको इसी लिंक पे आना होगा। आने के बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे पे जाना है और उसके बाद आपको अप्लाई फॉर जॉब्स और इंटर्नशिप पे आपको क्लिक करना होगा। और क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह के इंटरफेस ओपन हो जाएगी, जिसमें आपको एप्लीकेशन ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। और क्लिक करने के बाद आपको application form for recruitment of designer on FTC इसमें आपको क्लिक करना होगा। और क्लिक करने के बाद आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगी, जिसमें फर्स्ट अगर आप लोग अप्रेंटिसशिप करके रखे हो तो उस केस में येस कर सकते हो, नहीं तो नो कर सकते हो। उसके बाद आपको आपका पोस्ट यहीं से चूज करना होगा। नेक्स्ट उसके बाद पोस्ट के हिसाब से आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहीं पे शो हो जाएगी। उसके बाद आपको आपका ब्रांच यहीं से चूज करना होगा। नेक्स्ट आपको आपका कैंडिडेट टाइप यहीं से चूज करना होगा। उसके बाद आपको आपका पर्सनल डिटेल्स यानी कि आपका name, gender, category, date of birth, father's name, ये सब इन्फॉर्मेशन आपको फिल करना होगा। उसके बाद आपको आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स यानी कि आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, आपका कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस का डिटेल्स यहीं पे फिल करना होगा। उसके बाद आपको आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस यानी कि क्लास टेन, क्लास ट्वेल्व और डिप्लोमा का डिटेल्स यहीं पे फिल करना होगा। उसके बाद आपको आपका एक्सपीरियंस का डिटेल्स रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पे यहीं पे फिल करना होगा। और ये सब इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से फिल करने के बाद I agree ऑप्शन पे टिक करना होगा। और उसके बाद आपको डेटा प्राइवेसी ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और उसके बाद आपको प्रीव्यू ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपका एप्लीकेशन फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन और फॉर्म फिलअप का डिटेल्स मैं इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन का पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया हो तो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैं जो भी वीडियोस बना के यूट्यूब में अपलोड करता हूँ उसका लिंक वगैरह मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ। अगर आप लोग कोई भी नोटिफिकेशन यहीं पे मिस कर देते हो तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से चेकआउट कर सकते हो। उसके अलावा जॉब के रिलेटेड अगर कोई भी न्यूज़ है तो इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ और आगे भी शेयर करता रहूँगा। और उसके साथ एग्जाम का सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर देता हूँ, तो अभी के अभी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाए, आप लोगों को भी फायदा मिलेगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी और अप्लाई करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी। आप लोगों में से कौन-कौन इसके लिए अप्लाई कर रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जॉब नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।